हेलो स्टूदेंट्स वेलकम बाक तो मैं यूट्यूब चैनल आज हम सॉल्ड एक्जाम्पल देखेंगे फॉर मिस्लेनियस एक्सराइस ऑन चैप्टर थ्री मैट्रसस्ट सबसे पहले देखते हैं मैं एक्जाम्पल देखेंगे तो आपको प्रू Fkommen है एकू प्ल सससी कारेंगे अध्यू सा आपने मैं नीडटियॉ它 में परण सांधने हमार पास an की value है, that is, right, so this is our an value, so हम इसी value पर अपना mathematical induction apply करेंगे, right, तो सबसे पहला step mathematical induction में क्या होता है, आपको put करना होता है, n की value equals to 1, right, that is, यहाँ पर n की जगह मैंने क्या put कर दिया है, step 1 में कर रही हूँ, जहाँ पर n है, वहाँ पर 1 मैंने put कर दिया है, so यहाँ पर यह value किसके equal आ रही है, आप clearly देख पा रहे हैं, यह value a के equal आपकी आ रही है, so clearly this is equals to a, so आपकी जो value है, for n equals to 1 true है, right, अब next step, जब यह value true है, so हमारा next step क्या है, put n equals to k, ठीक है, अब जहाँ पर आपका n है, वहाँ पर आपको क्या लिखनी है value k, ठीक है, so यहाँ पर a to the power k हो जाएगा, और इसको मैं ले रही हूँ, 1 के equal, और साथ में आप लिख दीजी value, for all n belongs to natural numbers, right, because clearly आपका mentioned है, जो आपके n है, वो belong किया किसको कर रहा है, natural number को, so यह मैंने अपनी first equation नाम दे दी है, इसको 1, next step में, जब आपने value put कर दी है, n की k, k equal, इसके बाद आता है, next step, put n equals to k plus 1, so हम अपनी a to the power n में, क्या value put करेंगे, k plus 1, so जब मैंने अपनी value n में k plus 1 डाली, तो मैंको यह value मिल गई, right, so यहाँ पर आपका left hand side आपकी ये position है, right hand side आपकी ये position है, हम mathematical induction में क्या करते हैं, left hand side की value pick करते हैं, that is a to the power k plus 1, और mathematical induction में हम क्या करते हैं, left hand side pick करते हैं, उसको open करते हैं, expand करते हैं, simplify करते हैं, और किसके value, किसके equal आने की कोशुश करते हैं, right hand side के equal, so left hand side से मैं चलूंगी, और किसके equal लेकर आऊंगी, ये right hand side के equal so हमारा mathematical induction से proof हो जाएगा और यहाँ पर आपको left hand side में mattresses का use भी होगा जब आप product करेंगे क्योंकि यहाँ पर आप a to the power k plus 1 देख रहे हैं इसको मैं break करके किस तरह से लिख रहे हूँ a to the power k dot a to the power 1 क्योंकि base same हो powers add हो जाती है अगर इस step को वापस से लिखना हो तो वो इस तरह से यह दिखेगा तो मैं इस step को इस तरह से लिख सकती हूँ so अब a k की value आपको equation 1 देगी that is this one and a की value आपको यह देगी so value put कर देंगे आप अपनी a k और a 1 की so अब आपके जो two matterses हैं वो उनका क्या हो रहा है product हो रहा है तो हम यहाँ पर product करेंगे solve करेंगे आपकी value किसके equal आएगी direct direct right hand side के equal right so after multiplying आपको यह value मिलेगी इस तरह से right अब आपको क्या करना है इसको और simplify करके लिखना है so अब यहाँ पर एक identity बन रही है आपने formulas पढ़े होंगे trigonometric chapter में so यहाँ पर वो ही apply होंगे बस यहाँ पर आपको angle का ध्यान रखना है यहाँ पर देखो k theta एक पूरा angle है and एक theta angle जो है आपका इस पूरे mattresses में आपको दिखेगा हर एक जगा ठीक है so k theta को suppose कर लिजिए मान लिजिए a और theta को मान लिजिए b सब देखे cos a cos b minus sin a sin b so k theta और theta की जगा अगर suppose करिए a b हो k theta और theta की जगा अगर suppose करिए आपका a and b हो तो आपको वो किस तरह से देखेगा मैं exactly आपको लिखके दिखाती है वो मैंने आपको नीचे लिखके बता दिया है ताकि आप अपनी identities trigonometric identities यहाँ पे apply होंगी ताकि वो आप easily apply कर सके right so cos a cos b minus sin a sin b right so जहाँ पर k theta है वहाँ पर a मान लो suppose कर लो right ताकि आपको identity लिखने में दिखकत ना आए और यहाँ पर cos a cos b minus sin a sin b यूज हो रहे है यहाँ पर b और यहाँ पर b और यहाँ पर sin a cos b plus cos a sin b की identity यूज हो रहे है यहाँ पर two identities यूज हो रहे है एक तो ये और a ये ठीक है so इनके formula's properly क्या बनते हैं cos a cos b minus sin a sin b का जो formula है वो बनता है cos a plus b और ऐसे ही sin a cos b plus cos a sin b का formula बनता है sin a plus b so ये two identities मैं अपनी यहाँ पर put कर दूँगी इस equation में और अब आपको वापस से a की जगा क्या लिखना है k theta b की जगा लिखना है theta अब आपको क्या करना है theta हर एक जगा यहाँ पर common आ रहा है उसको क्या करेंगे आप बाहर लिखते लिए so अंदर बचेगा k plus 1 theta बाहर sin k plus 1 theta बाहर so ये आपको value मिलेगी left hand side की जो कि आप solve कर रहे थे अब ये value किसके equal आ रही है right hand side के equal so hence proved आपका mathematical induction से proved हो गया है next video में example 27 दिखेंगे thank you so much for watching this video please like share and subscribe आप